नमस्कार, स्वागत है आप सभी का Aaryaa News पर। आपके साथ मैं हूं पल्लवी रविंद्र सिंह। प्रधानमंत्री मोदी आर्थिक क्षेत्रों से बहुस्तरीय संपर्क के लिए आज प्रधानमंत्री गति शक्ति राष्ट्रीय मास्टर प्लान की शुरुआत करेंगे। यह रेल और सड़क सहित 16 मंत्रालयों को जोड़ने वाला एक डिजिटल मंच होगा। आपको बताते चले, इस योजना का मकसद बुनियादी ढांचा संपर्क की परियोजनाओं की एकीकृत योजना बनाना और समन्वित क्रियान्वयन को बढ़ावा देना है। अधिकारियों ने कहा है कि 16 मंत्रालयों और विभागों ने उन सभी परियोजनाओं को जीआईएस मोड में डाल दिया है जिन्होंने 2024-2025 तक पूरा किया जाना है। उन्होंने ये भी बताया है कि गति शक्ति हमारे देश के लिए एक राष्ट्रीय अवसंरचना मास्टर प्लान होगा जो समग्र बुनियादी ढांचे की नींव रखेगा। अभी हमारे परिवहन के साधनों के बीच कोई समन्वय नहीं है। गति इन सभी बाधाओं को दूर करेगी। सूचना प्रौद्योगिकी मंत्रालय के तहत भास्कराचार्य राष्ट्रीय अंतरिक्ष अनुप्रयोग और भू सूचना विज्ञान संस्थान ने इस मंच को विकसित किया है। उद्योग और आंतरिक व्यापार संवर्धन विभाग सभी परियोजनाओं की निगरानी और कार्यान्वयन के लिए नोडल मंत्रालय होगा। परियोजनाओं का जायजा लेने के लिए एक राष्ट्रीय योजना समूह नियमित रूप से बैठक करेगा। किसी भी नई जरूरत को पूरा करने के लिए मास्टर प्लान में किसी बदलाव को मंजूरी देने को लेकर कैबिनेट सचिव की अध्यक्षता में सचिवों का एक अधिकार प्राप्त समूह गठित किया जाएगा। सभी राज्यों से इस पहल में शामिल होने का आग्रह किया गया क्योंकि इससे देश भर में बुनियादी ढांचा परियोजनाओं के उचित क्रियान्वयन में मदद मिलेगी और आगे चलकर मंच का आंकड़ा निजी क्षेत्र को भी दिया जा सकता है। आपको बता चले, अधिकारी ने कहा है कि सड़क, रेलवे, दूरसंचार, तेल और गैस जैसे मंत्रालयों की परियोजनाएं इस मंच पर हैं और इससे कपड़ा और इसके साथ साथ खाद्य प्रसंस्करण मंत्रालयों को भी अपने पार्कों की योजना बनाने में मदद मिलेगी। तो कांग्रेस के पूर्व अध्यक्ष राहुल गांधी की अगुवाई में पार्टी का एक प्रतिनिधिमंडल लखीमपुर खीरी हिंसा मामले को लेकर आज राष्ट्रपति रामनाथ कोविंद से मुलाकात करेगा और इस घटना के तथ्यों से जुड़ा एक ज्ञापन भी उन्हें सौंपेगा। कांग्रेस सूत्रों ने बताया है कि पार्टी का प्रतिनिधिमंडल सुबह ग्यारह बजे, साढ़े ग्यारह बजे के आसपास राष्ट्रपति से मुलाकात करेगा। कांग्रेस के इस सात सदस्यीय प्रतिनिधिमंडल में राहुल गांधी के अलावा राज्यसभा में नेता प्रतिपक्ष मल्लिकार्जुन खड़गे, वरिष्ठ नेता ए के एंटनी, गुलाम नबी आजाद, लोकसभा में कांग्रेस के नेता अधीर रंजन चौधरी, पार्टी महासचिव प्रियंका गांधी वाड्रा और संगठन महासचिव के सी वेणुगोपाल शामिल होंगे। वहीं लखीमपुर हिंसा मामले में मुख्य आरोपी आशीष मिश्र की गिरफ्तारी के बाद भारतीय किसान यूनियन के राष्ट्रीय प्रवक्ता राकेश टिकैत ने केंद्रीय गृह राज्य मंत्री अजय मिश्र टेनी के इस्तीफे की मांग की। राकेश टिकैत का कहना है कि अब तक अजय मिश्र अपने पद से बने रहे हैं और जब तक निष्पक्ष जांच होना संभव नहीं होता, वहीं इस्तीफा न देने पर उन्होंने आंदोलन करने की बात कही। लखीमपुर खीरी में राकेश टिकैत ने कहा है कि अगर केंद्रीय मंत्री का इस्तीफा नहीं होगा तो यहां से आंदोलन की घोषणा करेंगे। इसको लेकर लखनऊ में बड़ी पंचायत होगी। लखीमपुर मामले में राकेश टिकैत ने अपनी योजना को लेकर बताया है कि हिंसा में मारे गए किसानों के अस्थि कलश देश के हर जिले में जाएंगे और लोग उन्हें श्रद्धांजलि देंगे।
तो भारत में अब जल्द ही बच्चों को कोरोना वायरस वैक्सीन लगाई जाएगी। केंद्रीय औषध प्राधिकरण ने 2 साल से 18 साल तक के बच्चों और किशोरों को कुछ शर्तों के साथ आपात स्थिति में भारत बायोटेक की कोवैक्सीन लगाने की अनुमति दे दी है। आपको पता चले, हैदराबाद स्थित भारत बायोटेक ने 2 साल से 18 साल तक के बच्चों और किशोरों में इस्तेमाल के लिए कोविड 19 रोधी टीके वैक्सीन के दूसरे तीसरे चरण का परीक्षण पूरा कर लिया। कंपनी ने इसके सत्यापन और आपातकालीन उपयोग की मंजूरी के लिए इस महीने की शुरुआत में केंद्रीय औषधि मानक नियंत्रण संगठन के आंकड़ों सौंप दिए थे। सिफारिशों को अंतिम मंजूरी के लिए भारत के औषधि महानियंत्रक को भेज दिया गया था। हैदराबाद की दवा कंपनी बायोलॉजिकल ई ने कोविशील्ड या कोवैक्सीन के सभी टीके ले चुके लोगों को बूस्टर खुराक के तौर पर अपने कोविड 19 रोधी टीके कार्बेवैक्स देने के संबंध में तीसरे चरण के क्लिनिकल ट्रायल के लिए औषधि नियामक से अनुमति मांगी। देश में विकसित आरबीडी प्रोटीन आधारित कार्बोवैक्स के तीसरे तीसरे ती, दूसरे और तीसरे चरण के परीक्षण में टीके की खुराक 18 साल से 80 साल के लोगों को दी जा रही है और नतीजे इसी महीने घोषित किए जाएंगे। कंपनी ने कोविशील्ड और कोवैक्सीन लगाने के चुके लोगों को एकल बूस्टर खुराक के तौर पर कार्बोवैक्स देने के संबंध में तीसरे चरण के परीक्षण के वास्ते भारत के औषधि महानियंत्रक से अनुमति के लिए आवेदन दिया। सीरम इंस्टीट्यूट आपको बता चले 7 से 11 साल तक के बच्चों के लिए अमेरिकी कंपनी नोवावैक्स के टीके का परीक्षण करेगा। कंपनी ने भारत में इस वैक्सीन का नाम कोवावैक्स रखा। भारतीय दवा नियमित ने इस साल सितंबर में सीरम इंस्टीट्यूट को अमेरिकी कंपनी नोवावैक्स की वैक्सीन का 7 से 11 साल की उम्र तक के बच्चों पर परीक्षण करने की अनुमति दे दी। नोवावैक्स वैक्सीन को सीरम की ओर से कोवावैक्स के नाम से भारत में लिया जाएगा।